So good afternoon everybody. मैं doctor Sunil Nadgauda Venky's India Limited के तरफ से अभी आप सभी फार्मर्स का स्वागत करता हूं इस डिस्कशन के लिए। ये डिस्कशन आज लेयर न्यूट्रिशन में अपन कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन कैसे कर सकते हैं विथ फाइव परसेंट एंड और ये खाली फाइव परसेंट के बारे में मैं बात नहीं करूंगा। दिस डिस्कशन में हम बात करेंगे बाकी के प्रॉब्लम जैसे कि अभी फ़ीड कॉस्ट बढ़ रही है या कुछ इश्यूज अपने पास में चल रहे हैं तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। एक साइज, बर्ड का वेट कैसे कंट्रोल में रखे और एक सेल क्वालिटी कैसे अच्छी तरह से रखे, इस सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लगभग एक घंटे तक ये प्रेजेंटेशन चलेगा और ये प्रेजेंटेशन पूरा खत्म होने के बाद में आप आपके जो भी डाउट्स है, क्वेरीज है, वो आप क्लियर करेंगे। तो मेरी आप सभी से विनती है कि आप ये प्रेजेंटेशन सुने और देखें और आपके जो भी डाउट्स है नोट डाउन करके रखें, तो अपन बाद में इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है कि ये पोल्ट्री में बीवी थ्री हंड्रेड जो अपने पास में अभी बर्ड है, वो बर्ड में तीन सौ पचहत्तर अंडे, तीन सौ चौहत्तर अंडे अस्सी हफ्ते तक देने की कैपेसिटी है। छियानवे, सत्तानवे परसेंट का पीक प्रोडक्शन मिल जाता है। लगभग सोलह सत्रह हफ्ते में अंडे का प्रोडक्शन शुरू हो जाता है और पचास परसेंट प्रोडक्शन बीस हफ्ते में क्रॉस हो जाता है। और जैसे आप सभी जानते हैं कि पहले तो हम सेवेंटी वीक, सेवेंटी टू वीक्स में बर्ड्स कल करते थे, लेकिन आज की पोजीशन में सेवेंटी टू वीक्स में कल करना पॉसिबल नहीं है, जो कि इकोनॉमिक्स सारे चेंज हो गए हैं। और दूसरी बात ये भी है कि बर्ड्स का परफॉर्मेंस भी अभी एटी वीक्स तो, तो आराम से अपने को अच्छा मिल जाता है और हम उसको eighty five, ninety weeks, even hundred weeks तक भी बिना मोल्टिंग भी रख सकते हैं, अगर इसकी ग्रोइंग, ब्रूडिंग या अच्छी तरह से हो गई है तो। और ये बर्ड का पर एक फीड कंजम्पशन लगभग एक सौ पच्चीस, वन ट्वेंटी फाइव ग्राम्स का फीड कंजम्पशन ये बर्ड को पर एक के लिए लगता है। तो ये आप सभी लोग जानते हैं, लेकिन जस्ट एक इंफॉर्मेशन के लिए ये बीवी थ्री हंड्रेड की सारी खूबियां है जो हम बरसों से देखते आए हैं। अभी ये अच्छा प्रोडक्शन मिलने के लिए थ्री सेवेंटी फोर, थ्री सेवेंटी फाइव अंडा मिलने के लिए हमको जरूरी क्या होता है, एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज रहती है कि मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए। मैनेजमेंट अच्छा होने के बाद में फीड की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। फीड के सारे raw material अच्छे हैं, इसका मतलब अगर फॉर्मुलेशन अच्छा नहीं है, गलत है, तो feed quality अच्छी नहीं मिलेगी। बर्ड को बैलेंस फीड नहीं मिलेगा। जितनी मात्रा में उसको protein, energy, calcium, phosphorus, lysine, methionine चाहिए, वो मात्रा में उसको नहीं मिलेगा। दूसरी चीज उसमें और एक इम्पोर्टेंट है जो है कि प्रॉपर डिसीज प्रिवेंशन करना चाहिए। आपका मैनेजमेंट अच्छा है, आपकी फ़ीड की क्वालिटी अच्छा है, लेकिन अगर आपके पास में बार बार कोई प्रोडक्ट प्रॉब्लम्स आते रहते हैं, जैसे आरडी है, ये है, तो ये चीज़ की वजह से कोलाई है, माइकोप्लाज्मा है, तो ये चीज़ की वजह से बर्ड्स का प्रोडक्शन इफिशियंसी कम हो जाता है और हमको कम अंडे मिलते हैं जो अपना एक्सपेक्टेशन रहता है उससे। और सबसे अहम चीज़ कौन सी है तो उसको बर्ड को जो चाहिए वो वातावरण मिलना चाहिए, जैसे कि टेम्परेचर है, ह्यूमिडिटी है, वेंटिलेशन है, ये सारी चीज़ें उसको शेड के अंदर मिलनी चाहिए ताकि बर्ड उसको जो भी उसका कैपेसिटी है, जेनेटिक पोटेंशियल जिसको बोलते हैं, वो एक्सप्लॉइट करने के लिए वो बर्ड को ये सारी चीज़ें बराबर मात्रा में मिलनी चाहिए। इसमें से क्या है कि बहुत सारी चीज़ें अपने हाथ में नहीं है, अगर जो हाथ में है वो सारी कोशिश करनी चाहिए। जैसे कि अभी गर्मी है, गर्मी में शेड का टेम्परेचर कम कैसे रहे, उसके लिए फॉगर्स लगाए, स्प्रिंकलर लगाए या फैंस लगाए हैं, वो हिसाब से सारा प्लानिंग करके हमको रखना चाहिए जो गर्मी शुरू होने के पहले, ताकि बर्ड को अच्छी तरह से वातावरण मिले और वो अच्छे वातावरण में फिर बर्ड आपको अच्छी प्रोडक्टिविटी दे दे और आपको हमारा इकोनॉमिक्स अच्छा रहेगा फिर वो हिसाब से अगर अच्छा प्रोडक्शन मिलता है तो। अच्छा, दूसरा और एक अगर टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो तीन चीजें बहुत मायने रखती है। एक है पहला गट हेल्थ, जिसको कि हम बोलते हैं कि पेट बर्ड का अच्छा होना चाहिए। हमारे ह्यूमंस में भी बहुत बार बोलते हैं कि अगर जिसका पेट अच्छा है उसका सेहत अच्छा है, तो वो हिसाब से अगर बर्ड का गट या डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा है तो वो बर्ड आपको परफॉर्मेंस में कभी भी निराश नहीं करेगी। क्योंकि होता क्या है, जो भी बर्ड फ़ीड खा रहा है वो फ़ीड को प्रोटीन, एनर्जी, लाइसिन, मिथ्योनिन इसमें कन्वर्ट करके बर्ड को पहुँचाने का सारा काम ये डाइजेस्टिव सिस्टम के थ्रू हो जाता है। तो इसके ऊपर बहुत काम रहता है। और जैसे आप जानते हो कि पोल्ट्री में लगभग एक बार खाना खाया तो तीन घंटे में लगभग ये सारा खाना डाइजेस्ट हो जाता है। तो वो हिसाब से हमको बर्ड की गट हेल्थ जो है उसके ऊपर ध्यान रखना शुरू से जरूरी है। ऐसा नहीं है कि अभी लेइंग में आए अभी गट हेल्थ अच्छी करते हैं, ऐसे होता नहीं है। तो इसको डे वन से जब अपने पास में चिक्स आते हैं ब्रूडिंग ग्रोइंग में, तभी से हमको इसके बारे में सोचना चाहिए और इसके हिसाब से हमको सारा प्लानिंग करना चाहिए कि बर्ड्स को कैसी फ़ीड दे दे, क्या दे। अच्छा प्रोटीन दिया, अच्छा एनर्जी दिया, इसका मतलब बहुत अच्छा फ़ीड बनाया है और बर्ड की ग्रोथ अच्छी होगी, ऐसा नहीं है। ज्यादा कौन सी भी चीज, जैसे प्रोटीन ज्यादा दे दिया आपने, एनर्जी ज्यादा दे दिया, वो भी हानिकारक है बर्ड के लिए। वो कभी-कभी होता है कि ज्यादा देने की वजह से भी अपने पास में प्रॉब्लम्स आते हैं, दिक्कतें आ जाती है।
दूसरी चीज है लिवर का हेल्थ, क्योंकि क्या है कि जो भी अंडे का फॉर्मेशन या अंडा देना बर्ड्स में जो प्रक्रिया होती है उसी सारे का जो शुरुआत जो है वो लिवर में हो जाता है। और लिवर क्या करता है, काफी सारे ये कंट्रोल करता है कि बर्ड्स का प्रोडक्शन कैसा रहे, अच्छा रहेगा, कम रहेगा, ज्यादा रहेगा। तो वो हिसाब से लिवर का हेल्थ अच्छा रखना बहुत जरूरी है। लिवर इसमें अगर हेल्थ अच्छा नहीं रखते तो commercial layers में बहुत बार प्रॉब्लम आ जाती है फैटी लिवर की। और ये फैटी लीवर की प्रॉब्लम आने के लिए बहुत चीजें का चीजें इसके पीछे रहती है, जैसे हाई एनर्जी डाइट है, ऑयल है, लाइसिन एनर्जी का रेशो है। ये सारी चीजें अगर बराबर मात्रा में शुरू से नहीं रही तो बहुत बार क्या होता है, लिवर का हेल्थ अच्छा नहीं रहता, और वो नहीं रहता तो फिर प्रोडक्शन में भी प्रॉब्लम आ जाती है। और लिवर हेल्थ के ऊपर सबसे असर करने वाला और एक घटक कौन सा है, तो वो है टॉक्सिन्स। अफ्लाटॉक्सिन है, एक्रोटॉक्सिन है, सारे जो भी टॉक्सिन्स है वो लिवर से जाके वो डिटॉक्सिफिकेशन उनका होना है, तो उसके लिए क्या हो जाता है, ये सारे टॉक्सिन्स लिवर के ऊपर अटैक करते हैं और वो उसकी वजह से लिवर का हेल्थ अच्छा नहीं रहता और हमको तकलीफ हो जाती है। दूसरी चीज है, आज की कंडीशन में, ये आज के टाइम में इम्यूनिटी के बारे में किसी को बताने की जरूरत नहीं है, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि क्या है, आजकल लोगों को इसके पहले कभी नहीं उतना इम्यूनिटी का इम्पोर्टेंस लोगों को समझ में आया है कि अगर इम्यूनिटी जिसकी अच्छा है उसके साथ में क्या होता है, जिसकी इम्यूनिटी अच्छी नहीं है उसके साथ में क्या होता है। तो बर्ड्स का इम्यूनिटी अच्छी तरह से रखना, पूरा डे वन से लेके आप आखिरी कलिंग करते हैं बर्ड का, तब तक बर्ड का इम्यूनिटी अच्छा रहना, इसके लिए क्या-क्या करना है वो सारी चीजें करनी चाहिए। उसमें फिर क्लीनिंग आ गया शेड का, डिसइंफेक्शन है, लिवर का हेल्थ है, गट का हेल्थ है, इम्यूनोमॉड्यूलेटर्स है, vaccination है, स्प्रेइंग है, एंटीबायोटिक्स है, बहुत सारी चीजें। इम्यूनिटी देखता तो छोटा है लेकिन इम्यूनिटी ये बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। इसके बारे में हम हमको पहले से सोच के रखना चाहिए कि ताकि हमारे बर्ड में कोई भी प्रॉब्लम आए तो हमको उससे ज्यादा से ज्यादा तकलीफ ना हो, हमको बहुत कम तकलीफ हो उससे। अगर समझो वीवीएनडी की प्रॉब्लम आई, आरडी की प्रॉब्लम आई, लेकिन मेरे बर्ड की इम्यूनिटी अच्छी है तो मेरे पास में दो परसेंट के दो परसेंट प्रोडक्शन ड्रॉप हो जाएगा। जिसके पास में इम्यूनिटी बर्ड्स की अच्छी नहीं है वो बर्ड्स में प्रोडक्शन पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट ड्रॉप हो जाता है। तो वो हिसाब से इम्यूनिटी का इंपॉर्टेंस पोल्ट्री में बहुत ज्यादा है। जैसे ह्यूमंस में हम अभी समझने लगे इम्यूनिटी के बारे में, सेम वही कंडीशन में बर्ड्स में भी इम्यूनिटी अच्छी रखना हमारा जिम्मेदारी है। उसके, उसके बाद में ये थोड़ा सा मैं आपको एक जनरल आइडिया देता हूं कि ये चिक्स में, ग्रोवर में, डेवलपर, प्रीले और लेइंग फेज में तो लगभग हम चार हफ्ते तो चिक मैश देना चाहिए। इसमें क्या होता है, बर्ड का बॉडी फ्रेम डेवलप होता है जिसको हम स्केलेटन बोलते हैं।
ये मैं हमेशा फार्मर्स या मीटिंग में, ऐसे मीटिंग में बात करता हूँ कि जब भी हम आपको एक आधा पहलवान तैयार करना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, बहुत पहले से शुरू करते हैं। दस बारह साल पंद्रह साल की उम्र में उसको, आप तो सभी लोग नॉर्थ से है, आपके पास में तो बहुत सारे ये पहलवान वगैरह वहाँ से आ जाते हैं हमको हमारे देश में, देश के लिए खेलने के लिए। तो आप सभी लोग इसकी अहमियत तो जानते हो। तो इनकी शुरुआत जो है, इनकी शुरुआत बहुत पहले से हो जाती है, बहुत पहले से हो जाती है। तो वो हिसाब से बर्ड की शुरुआत भी पहले दिन से लेके चार हफ्ते तक उसका बॉडी फ्रेम डेवलपमेंट होता है। तो उसके लिए उसको कौन सी भी चीज की कमी नहीं होनी चाहिए, जैसे कि प्रोटीन है, एनर्जी है, lysine, methionine, calcium, phosphorus, sodium, chloride, potassium, जो भी है उसको जो मात्रा में चाहिए वो मात्रा में अगर मिलती है तो डेफिनेटली बर्ड्स का बॉडी फ्रेम अच्छा बन जाता है। और अच्छा बॉडी फ्रेम बन जाता है तो बर्ड्स को बाद में तकलीफ कम आता है। इसका मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको कि अगर बॉडी फ्रेम अच्छी नहीं बनी है तो बाद में लेइंग में बहुत तकलीफ आ जाती है, कौन से वाली, ये प्रोलैप्स वगैरह की। तो उसके लिए हमको बर्ड्स का बॉडी फ्रेम डेवलपमेंट के ऊपर ध्यान देने के लिए चिक्स के फीड में कोई भी कॉम्प्रोमाइज मत करो। आपको जो भी कॉम्प्रोमाइज करना है आप बाद में जो फीड रहेगा ग्रोवर का है या लेइंग में फेज टू है, फेज थ्री है, फेज फोर भी देते हैं आजकल अपन, तो उसमें आप कॉन्सेंट्रेट कर दीजिए जहां से आपका फीड के ऊपर का खर्चा कम हो सकता है। लेकिन ये चार हफ्ते में बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। उसमें सादा सिंपल मक्का, सोया, डिवारबी का फीड रखो तो आपको ये दिक्कत बिल्कुल नहीं आएगी। स्टैंडर्ड बॉडी वेट रहेंगे तो बर्ड्स का बॉडी वेट लेइंग के टाइम पे अच्छा रहता है। और फिर छोटे अंडे या छोटा बर्ड, प्रोलैप्स, ये सारी तकलीफें तकलीफें कम हो जाती है। उसके बाद में पाँच से नौ हफ्ते में ग्रोवर फीड हम देते हैं, इसमें बर्ड्स का ग्रोथ हो जाता है और ये ग्रोथ होता है तभी हमको उसके जितना चाहिए उतना ही दे दो। इसमें आप चाहिए तो आप फिर जैसे कि रेपसीड मील है, मस्टर्ड रहता है आपके पास में, बाजरा है, फिर जीएन है, राइस ग्लूटन है, डीडीजीएस है अच्छी क्वालिटी वाला, तो आप इसमें डाल सकते हैं पांच हफ्ते के बाद में। लेकिन क्या करो, ग्रेजुअली करो कि समझो पांच हफ्ते में आपने डीडीजीएस डाला, तीन परसेंट डालो, फिर धीरे धीरे उसको नेक्स्ट फेज में चार परसेंट करो, फिर बढ़ाओ। या जीएन डालना है आपको तीन परसेंट से शुरू करो, मस्टर्ड डालना है दो परसेंट डालो पांच से नौ हफ्ते तक, उसके बाद में आप उसको तीन परसेंट करो, फिर चार कर सकते हैं। बर्ड्स को एक बार उसकी आदत लगना भी बहुत जरूरी है, उसका डाइजेस्टिबिलिटी ये वो सारा सेट होने के लिए टाइम लगता है, इसीलिए ये चीज में आप ये सारी चीजें अल्टरनेटिव सोया के लिए या मक्के के लिए, ब्रोकन राइस है जैसे या राइस पॉलिश है, ये भी डालने के लिए हमको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वो पांच हफ्ते के बाद में, चार हफ्ते तक कोई एक्सपेरिमेंटेशन मत करो।
उसके बाद में डेवलपर फ़ीड रहता है, 10 से 15 हफ़्ते में हम देते हैं उसको कि वो टाइम पे बर्ड्स का रिप्रोडक्टिव ग्रोथ हो जाता है। मतलब क्या है कि रिप्रोडक्टिव ग्रोथ मतलब जो भी ओवरीज है उसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ओविडक्ट्स है, ये सारी चीजों का डेवलपमेंट जो है वो 10 से 15 हफ़्ते के बीच में हो जाता है। और वो टाइम पे अगर न्यूट्रिशन में कुछ गड़बड़ी है तो वो ग्रोथ बराबर होता नहीं, फिर वो आगे जाके बर्ड क्या करता है, प्रोडक्शन में हमको तकलीफ़ दे देता है। उसके बाद में प्रीले का फ़ीड देते हैं, जैसे हम बोलते हैं प्रीले का फ़ीड जो है वो पहला अंडा आने के पहले 10 दिन देना चाहिए, लेकिन हमको क्या होता है बहुत बार फ्लॉक में पता नहीं चलता है कि ये कितने दिन के बाद में अंडा देगी या उसको जजमेंट उसका आता नहीं, तो वो हिसाब से एक थंब रूल के हिसाब से 16 हफ़्ते और 17 हफ़्ते में आप दो हफ़्ते प्रीले फ़ीड दे दो, जिसमें 2.5 परसेंट कैल्शियम रहना चाहिए, 0.45 परसेंट आपका अवेलेबल फास्फोरस होना चाहिए, 0.7 परसेंट लाइसिन होना चाहिए डाइजेस्टिबल। फिर उसके साथ में एनर्जी 2650 के आसपास एनर्जी रखो, साढ़े सोलह सोलह परसेंट प्रोटीन रखो, उससे ज्यादा प्रोटीन की जरूरत नहीं है। नहीं तो प्रोटीन ज्यादा दिया इसका मतलब बर्ड को ग्रोथ अच्छा आएगा या अंडा अच्छा मिलेगा, ऐसा कोई कनेक्शन नहीं है। तो प्रीले फ़ीड बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीले फ़ीड से बर्ड्स को आदत हो जाती है, क्योंकि उसके बाद में हम उसको ज्यादा कैल्शियम वाला फ़ीड एक्सेल बनाने के लिए जो लगता है वो देने वाले हैं, इसलिए उसकी तैयारी करना ये 16-17 हफ़्ते में बहुत जरूरी है। उसके लिए प्रीले फ़ीड देना 16 और 17 हफ़्ते में आवश्यक है। उसके बाद में 18 हफ़्ते के बाद में 18 से लेके आप 26 हफ़्ते तक उसको फ़ेज़ वन दे दीजिए। 27 हफ़्ते से लेके 46 वीक्स या 46 वीक तक आप उसको फ़ेज़ टू दे दीजिए। 47 वीक से लेके आप उसको 70 71 वीक्स तक फ़ेज़ थ्री दीजिए और उसके बाद में आप उसको फ़ेज़ फोर दे सकते हैं। और ये फॉर्मुलेशन या फ़ेज़ चेंज करने के जो बेस है वो बेस क्या है, तो वो आपको प्रोटीन को धीरे धीरे कम करना है, कैल्शियम को बढ़ाना है, फास्फोरस को कम करना है और एनर्जी को भी कम करना पड़ता है। वो हिसाब से हमको फॉर्मुलेशन करना है। और जब भी लेइंग में हम फॉर्मुलेशन करेंगे वो टाइम पे ध्यान में ये रखना है कि बर्ड फ़ीड कितना खा रही है। अगर 100 ग्राम खाती है तो आप साढ़े सोलह परसेंट प्रोटीन रखो। अगर आपका बर्ड 110 ग्राम खाता है तो आप उसकी प्रोटीन घटा के 110 ग्राम खा रहा है तो उसकी प्रोटीन घटा के आप 16 कर दो। अगर आपका बर्ड 120 खा रहा है तो वो आप हो सकता है आपको साढ़े पंद्रह ग्राम परसेंट प्रोटीन जरूरी है। या कैल्शियम अगर करना है तो अगर पहले फ़ेज़ वन में 25 हफ़्ते 26 हफ़्ते तक तो बर्ड्स को लगभग 4 ग्राम कैल्शियम डेली मिलना चाहिए। तो वो हिसाब से फ़ेज़ वन में अगर 100 ग्राम का कंजम्पशन है तो 4 परसेंट कैल्शियम रखिए। अगर बर्ड्स का कंजम्पशन 95 ग्राम है तो आप 4.1 परसेंट रखिए। तो वो हिसाब से आपको फ़ीड फॉर्मुलेशन करते टाइम खाली बर्ड्स का प्रोडक्शन ये वगैरह नहीं तो बर्ड्स का कंजम्पशन भी डेली क्या हो रहा है वो भी उसके ऊपर ध्यान रखना बहुत जरूरी है।
क्योंकि क्या हो जाता है कि फ़ीड बर्ड, जैसे कि मैंने बोला आपको कि इंपॉर्टेंट तो है, फ़ीड कंजम्पशन बहुत इंपॉर्टेंट है, फ़ीड के सिवा प्रोडक्शन नहीं मिलेगा। और 18 हफ़्ते तक लगभग आपकी बर्ड पाँच किलो और 600 ग्राम फ़ीड खाती है और 19 हफ़्ते से लेके 80 हफ़्ते तक बर्ड लगभग 47 केजी फ़ीड खाती है। और इसमें ये फ़ीड जो है, फ़ीड बर्ड का जो भी अंडे का प्रोडक्शन कॉस्ट है आज की पोजीशन में मेरे हिसाब से चार, साढ़े चार रुपए के बीच में जो भी प्रोडक्शन कॉस्ट है उसमें से प्रोडक्शन कॉस्ट है उसमें से मेजर तो आपका फ़ीड का कॉस्ट है एटी परसेंट के ऊपर है, क्योंकि आजकल में सोया का प्राइस हायर होने की वजह से वो कॉस्ट में कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है फ़ीड का। तो अभी मैं जो बोल रहा था आपको कि कॉम्प्रोमाइज मत करो लेइंग चिक्स में इसमें, क्योंकि क्या है ज़ीरो से अठारह हफ़्ते तक देखेंगे तो आप पाँच किलो, साढ़े पाँच किलो बर्ड फ़ीड खा रहे हैं। यहाँ पे आप अगर फॉर्मुलेशन में चेंजेस करके एक रुपया भी बचाएँगे तो आपकी कॉस्ट यहाँ पे कितनी बचेगी? पाँच रुपया, साढ़े पाँच रुपया बचेगी। लेकिन ये जो फोर्टी सिक्स के जी है, यहाँ पे आप अगर पचास पैसा भी बचा सकते हैं तो आपका लगभग तेईस रुपया पर बर्ड कॉस्ट बच जाता है। तेईस रुपया पर बर्ड। और ये तेईस रुपया आपका कब बचेगा? जब आप यहाँ पे पाँच रुपया बचाने के लिए कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे तभी। तो इसलिए क्या है कि अठारह हफ़्ते तक बर्ड्स के ब्रूडिंग ग्रोइंग में फ़ीड के ऊपर ध्यान रखिए, बैलेंस फ़ीड दे दीजिए, प्रोटीन, एनर्जी सारे जो उसके पैरामीटर्स है उसको फुलफिल करके आप अगर अच्छी क्वालिटी का देंगे तो बर्ड्स को डेफिनेटली फ़ायदा उसमें बाद में लेइंग में फ़ायदा हो जाता है उसका। तो इसलिए फ़ीड इंपॉर्टेंट है और उसको शुरू से ध्यान रखना ज़रूरी है। अभी हम जब फ़ीड बनाते हैं तो फ़ीड बनाने के लिए हमारे पास में ऑप्शंस क्या है? एक तो आप ओन फ़ीड बनाओ, सारी सारी मेडिसिन, फ़ीड एडिटिव्स आप परचेस करो, खुद की फ़ीड बनाओ। दूसरा है कि आपको बहुत सारे concentrates आजकल मार्केट में मिल जाते हैं कि जैसे 35 परसेंट है, 50 परसेंट है। और दूसरी चीज़ क्या है कि कुछ premixes मिलते हैं, जैसे कि फाइव परसेंट है, टू पॉइंट फाइव परसेंट है, वन परसेंट है, बहुत सारे उसमें कॉम्बिनेशन अवेलेबल रहते हैं। तो ओन फ़ीड बनाने टाइम पे क्या हो जाता है कि आपको कम से कम 20 आइटम्स चाहिए फ़ीड बनाने के लिए, इंग्रेडिएंट्स मक्का सोया से लेके आपका phytase, toxin binder, vitamin premix, mineral premix तक। और इसमें क्या हो जाता है कि आपको ये सारे 20 के 20 आइटम्स के आपको कॉस्ट कंट्रोल करना एक आपका अपना काम बन जाता है। दूसरी चीज, ये सारे चीज जो हम फ़ीड खुद का बनाएँगे उसकी क्वालिटी डिपेंड करती है कि हम प्रीमिक्स कैसा बनाते हैं, उसका मिक्सिंग कैसे तरह से होता है, ग्राइंडिंग कैसे होता है, बैचिंग बराबर होता है क्या नहीं।
फ़ीड की raw material की क्वालिटी अच्छी है क्या नहीं है, उसके ऊपर हमको कंट्रोल रखना पड़ता है। बहुत बार ऐसा होता है, एक सप्लायर से आया हुआ मक्का अच्छा रहता है, दूसरे सप्लायर से आया हुआ खराब रहता है। फिर हम कभी उसमें अगर गया वो गलती से खराब वाला जो मक्का है वो हमने अनलोड किया और फिर में गया तो हमारे पास में टॉक्सिसिटी आती है, प्रोडक्शन ड्रॉप होता है, मॉर्टलिटी हो जाती है। तो इसलिए इस चीज में बहुत ध्यान देना जरूरी है। लगभग मेरा हिसाब से अगर 80 परसेंट आपका फ़ीड का फ़ीड कॉस्ट है अंडे की प्रोडक्शन का, तो आपका 80 परसेंट ध्यान भी आपका फ़ीड मिल पे होना चाहिए। और अगर आप 80 परसेंट ध्यान नहीं दे पाते तो ये सारी गलती होने की संभावना हो सकती है। बहुत सारे हमारे कस्टमर्स, फार्मर्स ऐसे भी है कि जो इस चीज के ऊपर बहुत अच्छी तरह से कंट्रोल रखते हैं फ़ीड मिल में वगैरह। लेकिन मेजोरिटी टाइम क्या होता है कि आप सभी लोगों को फ़ीड प्रोडक्शन, एक प्रोडक्शन, इसके अलावा भी आपके पास में सेलिंग है, परचेस है, फाइनेंस है, बैंक है, ये है, बहुत सारे बाकी के भी काम रहते हैं, इसलिए हो सकता है कि इसके ऊपर हमारा ध्यान कम रहे। दूसरी चीज है कि मैं जो बोला आपके कि कॉन्सेंट्रेट्स भी मिल जाते हैं, तो ये कॉन्सेंट्रेट में नॉर्मली क्या होता है, दो या तीन खाली raw material आपको लगते हैं कि जैसे मक्का है, डीओआरबी और सेल ग्रिड, ये तीनों डालेंगे डालेंगे तो आपका फ़ीड तैयार हो जाता है। थर्टी फाइव परसेंट में तीन लगते हैं, फिफ्टी परसेंट में मेरे हिसाब से मक्का और ये मिक्स किया तो आपका फ़ीड बन जाता है। तो वो हिसाब से हमको फिर क्या होता है, थोड़ा कंट्रोल अपना कम हो जाता है फ़ीड के ऊपर। अगर समझो आपको प्रोटीन कम करना है, एनर्जी कम करना है, तो आपको क्या होता है, डिपेंडेंसी रहती है अपनी की ये थर्टी फाइव परसेंट कॉन्सेंट्रेट के ऊपर डिपेंड हो जाता है सारा, क्योंकि वहां पे प्रोटीन कम करेंगे तो कम होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो वो हिसाब से ये ध्यान में रखना हमको जरूरी है कि हमारा कॉस्ट कंट्रोल हमारे पास में नहीं रहेगा, क्योंकि हम खाली एक इंग्रेडिएंट या दो इंग्रेडिएंट का कॉस्ट हम देख रहे हैं। लेकिन इसमें एक चीज अच्छी क्या हो जाती है, आप आपके raw material की क्वालिटी अच्छी रख सकते हैं। मतलब क्या है कि आप अगर एक ही चीज, दो ही चीजें मंगाना है आपको, खाली डीओआरबी और मक्का मंगाना है तो आप उसके ऊपर, या स्टोन ग्रिट मंगाना है तो तीन इंग्रेडिएंट के ऊपर आप बहुत अच्छी तरह से कंट्रोल रख सकते हैं, कॉस्ट, क्वालिटी, सप्लाई, सारी चीजों के ऊपर। तो ये हो जाता है। लेकिन इसमें हमारे हाथ में प्रोडक्शन वगैरह कुछ क्या मिलेगा क्या नहीं, वो सारा कॉन्सेंट्रेट में क्या है क्या नहीं है वो हिसाब से डिपेंड करता है। तीसरी चीज है premixes, जो भी उसमें फाइव परसेंट प्रीमिक्स भी रहते हैं, वन परसेंट रहता है, टू पॉइंट फाइव रहता है, तीन परसेंट रहता है, साढ़े सात परसेंट वाला भी रहता है। तो अगर आप बात कर लेंगे फाइव परसेंट प्रीमिक्स की, तो उसमें नाइन्टी फाइव परसेंट जो कॉस्ट है वो हमारे कंट्रोल में रहता है, मतलब फार्म्स के कंट्रोल में रहता है। आपको जो चाहिए इंग्रेडिएंट आप डाल सकते हैं, जैसे मक्का है, सोया है, और ये दोनों मेजर है। इसके लिए, इसके रिप्लेसमेंट के लिए आप सोया के लिए जीएन है, मस्टर्ड है, या आपका रेपसीड है, ये डाल सकते हैं, सनफ्लावर डाल सकते हैं, और मक्के के लिए आप बाजरा, जवार, ब्रोकन राइस, राइस पॉलिश, वो सारी चीजें डाल सकते हैं, कंट्रोल अपने हाथ में रह जाता है। और दूसरी ninety five, ninety five percent cost के कंट्रोल का, कॉस्ट का कंट्रोल आपके पास में रहेगा तो डेफिनेटली आप उसके फीड का कॉस्ट भी कंट्रोल कर पाएंगे। और इसमें भी आपको क्या होता है, चार पांच इंग्रेडिएंट लगते हैं तो उनका क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी उनके या सप्लाई, ये वो सारी चीजें ध्यान रखना आपको आसान हो जाता है। तो ये सारा डिफरेंसेस है ओन फीड, कॉन्सेंट्रेट और प्रीमिक्स में क्या हो जाता है इस चीज का। उसके बाद में हम जब भी हम अभी बात करते हैं फीड फॉर्मुलेशन की। फीड फॉर्मुलेशन बनाना जितना लगता है आसान, उतना आसान काम है नहीं है। बहुत सारे लोग आजकल सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर लेके काम करते हैं, ब्रील है, बेस्ट मिक्स है, इको मिक्स है, और भी बहुत सारे हैं, या कुछ एक्सेल फाइल्स बना के सॉल्वर के थ्रू बनाते हैं। लेकिन उसमें क्या है कि हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता है कभी-कभी कि बर्ड्स की रिक्वायरमेंट क्या है और ये बर्ड्स को कौन सा फीड अभी चाहिए और वह हम फॉर्मुलेशन में चेंजेस करके उसको कैसा दे दे, इस चीज के ऊपर हमको ध्यान रखना चाहिए रहता है। तो इसके लिए नॉर्मली एक फॉर्मुलेशन बनाने के पहले ये सारी चीजें के ऊपर ध्यान देना पड़ता है। एनर्जी रिक्वायरमेंट के अगर बर्ड आपका फेज वन में है तो उसको कितना एनर्जी चाहिए, फेज टू में है कितना चाहिए, फेज थ्री में है, फोर में है, तो सेम अमाइनो एसिड के जैसा है। समझो पहले point, point seven, point seven five amino acid उसको लाइसिन मिलना चाहिए, उसके बाद में वो कम होके पॉइंट सेवन हो गया, पॉइंट सिक्स एट हो गया, सिक्स फाइव हो गया। ये सारी चीजों का भी ध्यान रखना पड़ता है बर्ड्स की एज के हिसाब से, बर्ड्स के प्रोडक्शन के हिसाब से। फिर बर्ड्स का मिनरल रिक्वायरमेंट स्पेशली कैल्शियम और फास्फोरस, उसको कैल्शियम फास्फोरस कितना चाहिए। अगर जैसा मैंने बोला कि जैसे बर्ड की एज बढ़ जाती है कैल्शियम बढ़ जाता है, फास्फोरस कम हो जाता है। उसके बाद में लिवर का हेल्थ मैंने अभी समझाया आपको कि लिवर का हेल्थ कितना मायने रखता है बर्ड्स का प्रोडक्शन अच्छा रहने में। हीट स्ट्रेस का मैनेजमेंट, आप सभी लोगों के पास में तो बहुत ज्यादा टेम्परेचर ऊपर चला जाता है, तो आप सब लोग इसमें मास्टर है, आप सब लोग उसको मैनेज करते हैं कि न्यूट्रिशन के हिसाब से फीड में क्या चेंजेस करना है। जैसे कि विटामिन ई ऐड करना पड़ता है, विटामिन ई डालें, विटामिन सी डालना चाहिए, विटामिन ई रहना चाहिए क्योंकि इम्यूनिटी अच्छा रहेगा बर्ड्स का गर्मी में, या इलेक्ट्रोलाइट डालना चाहिए। फिर सारा सॉल्ट जो है वो सॉल्ट कम करके सोडा बाइकार्ब बढ़ाना चाहिए, या कभी पोटेशियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड इनको फीड में डालना चाहिए। प्रोटीन कम करना चाहिए, एनर्जी थोड़ा सा ज्यादा रखना चाहिए। अगर पॉसिबल है, आपकी कॉस्ट आपको परमिट करती है तो मेज का थोड़ा सा पोर्शन ऑयल की एनर्जी से उसको रिप्लेस करना है। ये सारी चीजें हमको ही न्यूट्रिशन के हिसाब से करनी पड़ती है समर के लिए। उसके बाद में पानी, जैसे पानी एक इम्पॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है, और पानी जब भी जितना भी बर्ड समझो 47 केजी खाता है तो उसके लगभग तीन गुना ज़्यादा बर्ड पानी पिएगा, मतलब 130 140 लीटर पानी पूरी उसकी लाइफ में पी लेगा। तो वो हिसाब से वो पानी का वाटर सैनिटेशन, उसका टेम्परेचर कैसा है, पानी में कुछ खराबी है क्या, हार्डनेस कितना है, पीएच कितना है, ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। उसके ये करने के बाद में हम बर्ड को खिलाते कैसे है वो भी एक बहुत जरूरी चीज है। मतलब अगर समझो आपने सारे पिंजरे में आपके चार चार बर्ड डाले हुए हैं, लेकिन कुछ प्रॉब्लम आया, मॉर्टिलिटी हुई, कुछ पिंजरे में दो है, कुछ में तीन है, किस में चार है, किसी में क्या हो गया पाँच भी हो गए हैं, क्योंकि नीचे जो बर्ड आया उसको उठाया नजदीकी वाले पिंजरे में डाल दिया तो चार पाँच हो गए। और हम डालते टाइम मशीन समझो आपके पास में ऑटोमेटिक फीडिंग ट्रॉली है तो आप क्या करते, उसमें हिसाब से बर्ड का कंजम्पशन 120 है, 120 से लगा देते, लेकिन जो पिंजरे में चार बर्ड है उनको भी 120 के हिसाब से फ़ीड मिल रहा है, जो तीन है उनको भी 120 के हिसाब से कितने बर्ड का मिल रहा है, चार बर्ड का मिल रहा है, जिसमें दो बर्ड है उनको भी 120 के हिसाब से चार बर्ड का फ़ीड मिल रहा है, मतलब 480 ग्राम दो मुर्गी खा रही, जिसमें तीन बर्ड है 480 ग्राम फ़ीड कितनी खा रही मुर्गी, तीन मुर्गी खा रही, और जो पाँच बर्ड है जो पिंजरे में उसमें भी 480 ग्राम पाँच मुर्गी खा रहे। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो दो और तीन वाले बर्ड है वो ज्यादा वजन हो जाएगा उनका, उनमें एनर्जी प्रोटीन सारा ज्यादा मिलेगा, फैट डिपोजिशन ज्यादा हो जाएगा, फिर तकलीफ हो जाएगी, अंडा प्रोडक्शन कम हो जाएगा। और जहाँ पे पाँच बर्ड है उनको कम मिल रहा है, इसका उनका वजन घटेगा, और वजन घटेगा तो उनका अंडे का साइज, अंडे का प्रोडक्शन सारे के ऊपर असर हो जाएगा। तो ये चीज के लिए बर्ड्स का सारे की पिंजरों पिंजरे में एक नंबर होना बहुत जरूरी है। चार का पिन केज है तो चार रखो, हो सकता है कि उसकी वजह से आपको एक आध लाइन में आगे ना पीछे आपको पिंजरे खाली रहेंगे तो रहने दीजिए, लेकिन वो चीज के लिए हमको बाकी प्रोडक्शन वगैरह के ऊपर कॉम्प्रोमाइज ना करना पड़े, वो हिसाब से प्लान करना चाहिए। और इम्पोर्टेंट क्या है, न्यूट्रिएंट इनटेक। न्यूट्रिएंट इनटेक मतलब क्या है कि आपने फ़ीड बर्ड को 110 दिया तो उसको बराबर 16 ग्राम साढ़े सोलह ग्राम प्रोटीन चाहिए तो वो मिल रहा है क्या, एनर्जी 270 किलो कैलोरी चाहिए उतनी मिल रही है क्या, लाइसिन पॉइंट सेवन टू मिलना चाहिए उतना मिल रहा है क्या, कैल्शियम साढ़े चार ग्राम मिलना चाहिए मिल रहा है क्या, नहीं मिल रहा। वो न्यूट्रिएंट इंटेक देखना बहुत जरूरी है। तो वो हिसाब से हमको प्लानिंग करना, फॉर्मुलेशन बनाने के पहले देखना पड़ता है अपने ले फार्म में कैसी कंडीशन है, लेबर कैसा काम करते हैं, फिर डिस्ट्रीब्यूशन, ये वो सारी चीजें ध्यान में रख के फॉर्मुलेशन बनाना जरूरी होता है। और इन सब के ऊपर फॉर्मुलेशन अगर समझो ये सारी चीजें आपने ध्यान में रखी, प्रोडक्शन अच्छा किया, फॉर्मुलेशन अच्छा बनाया, बिल्कुल बढ़िया बैलेंस किया पूरा सारा ये चीजें ध्यान में रख के, उसके बाद में इंपॉर्टेंट चीज कौन सी है तो ये है फीड मैन्युफैक्चरिंग। हम फीड का प्रोडक्शन कैसे करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है।
इसमें अगर गलती होती है तो हमारे पास में तकलीफ आती है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि फ़ीड मिल जो है ना, ये फ़ीड मिल जो है वो पोल्ट्री फार्म का हार्ट है। और अगर इसको कुछ तकलीफ़ हो जाती है तो पूरे फार्म को तकलीफ़ हो जाएगी। तो वो हिसाब से हमको फ़ीड मैन्युफैक्चरिंग, फ़ीड मिल का मैनेजमेंट अच्छा रखना बहुत ज़रूरी है। अगर उसको कुछ गड़बड़ हो जाती है तो सारा गड़बड़ प्रोडक्शन में हो जाता है फिर उसका। जब भी हम फ़ीड तैयार करते हैं या फ़ीड मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो उसके पहले हमको कौन सी चीज़ों के ऊपर ध्यान देना पड़ता है। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि raw material प्रोक्योरमेंट, जितने भी raw material हमको लगता है फ़ीड मिल में उतने सारे मिलने चाहिए। जैसे कि मेज है, डीओआरबी है, सोया है, सनफ्लावर है, जीएन है, जितने भी आप यूज़ करते हैं उतने सारे अच्छे तरह से हमको जितना रखता है लगता है एक महीने के प्रोडक्शन के लिए उतना मिलना या स्टॉक करना है तो वो हिसाब से हम देखना चाहिए। उसके बाद में raw material का क्वालिटी क्या है वो कंसिस्टेंसी उसमें रहना चाहिए raw material की क्वालिटी में। क्योंकि होता क्या है कि समझो आपके पास में एक मक्के का गाड़ी आया और दो हर महीने में आपके पास में समझो हर डेली एक गाड़ी आ रहा है, आपके पास में तीस गाड़ियाँ मक्के के आ रही, तो आपको तीस गाड़ी में तीस अलग अलग क्वालिटी की मक्का मिलेगी। अच्छा, गाड़ी का छोड़ दो, एक गाड़ी में भी अगर सौ बोरी है तो वो सौ बोरी में भी आपको अलग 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 क्वालिटी की मक्का मिलेगी। तो उसमें हमको जितना ज्यादा हो सके उतना वेरिएशन कम करने की कोशिश करनी पड़े करनी पड़ती है। क्योंकि क्या है नहीं तो अगर समझो इसमें क्या है ग्रेन साइज़ छोटा हो गया, छोटा हो गया तो मक्के का एनर्जी कम हो जाता है, बड़ा है तो एनर्जी अच्छा मिल जाता है। तो उस चीज को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है फ़ीड प्रोडक्शन के पहले हमको। फिर उसके बाद में बैचिंग है, जैसे कि अभी आपके पास में तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं बहुत सारी जगह पे घूमा हूँ तो वहाँ पे देखा कि बहुत सारी जगह पे क्या होता है कि मक्का अगर 300 किलो डालना है तो तीन बोरियाँ ले लो, दीवार भी अगर 200 किलो डालना है तो चार बोरी ले लो। ये हिसाब से काम चलता है वज़न करने के बजाय। मैं किसी को दोष नहीं देना चाहता हूँ, लेकिन ये मेरा ऑब्जर्वेशन है कि ऐसा होता है अक्सर, क्योंकि काम कभी ज्यादा रहता है, लेबर की कमी रहती है या कुछ दूसरे कुछ प्रॉब्लम्स रहते हैं उसके, तो उसमें क्या हो जाता है फिर आप देखेंगे तो मक्के की बोरी समझो सौ किलो के अपन पकड़ते हैं तो कभी सौ की रहती है, कभी पचानवे की रहेगी, कभी नब्बे की रहती है, कभी एक सौ पाँच की रहती है। तो वही हिसाब से हमारा फॉर्मुलेशन पूरा गड़बड़ी हो जाता है। तो इसलिए बैचिंग करने के लिए सारा जो एक टन का अगर आपका मिक्सर है वो हिसाब से सारा मटेरियल उसका वज़न करके रखिए और उसके बाद में फिर आप उसको प्लान कीजिए। वज़न करने के बाद में फिर ग्राइंडिंग के लिए प्लानिंग करना जरूरी है। ग्राइंडिंग करते टाइम टाइम भी हमको ध्यान में रखना चाहिए कि जैसे कि मेंटेनेंस रहता है फ़ीड मिल का, कि बीटर्स की कंडीशन क्या है, मोटार का स्पीड क्या है। नहीं तो बहुत बार हो जाता है कि हाई एम्पियर वाला मोटर रहता है अगर ग्राइंडर में तो बहुत ज़ोर से घूमता है, पाउडर बन जाती है। अगर ज़्यादा पाउडर हो जाएगी तो birds को खाने में दिक्कत हो जाती है। तो वो हिसाब से ये चीज के ऊपर ध्यान रखना चाहिए। कौन सी जाली लगाना है, लेइंग में नॉर्मली अपने को पाँच एम एम से सात एम एम का जाली बहुत परफेक्ट है, उसमें हमको परफेक्ट एक साइज मिल जाती है। फिर उसके बाद में ग्राइंडिंग के बाद में कौन सा मटेरियल कब छोड़ना है, क्या करना है, इसके ऊपर भी पहले जो ज़्यादा मात्रा में यूज करते हैं वो मटेरियल छोड़ो, उसके बाद में फिर छोटे वाले छोड़ो, ये सारी सीक्वेंस वगैरह उसका हमको ध्यान में रखना जरूरी पड़ता है। उसके बाद में इम्पोर्टेंट चीज आती है मिक्सिंग की। मिक्सिंग करते टाइम भी क्या है कि ये सारी चीजें ध्यान में रखते हुए मिक्सिंग करना है। पहले बड़े वाले डालो, फिर छोटे वाले, फिर उससे छोटे वाले, फिर उसमें आखिर में जो सबसे छोटी मात्रा में चले जाते हैं वो raw material डालो। और वो डालने के बाद में मिक्सिंग का टाइम के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आपका फीडमिल का मैन्युफैक्चरर है उसने जो आपको फीडमिल मिक्सर का टाइम बताया है वो टाइमिंग के हिसाब से ही चलो। अगर छह मिनट लग, बताया है उन्होंने तो छह मिनट का ही मिक्सिंग करो। उसको अगर दस मिनट आप मिक्सिंग करेंगे तो मिक्सिंग अच्छा नहीं होगा, मिक्सिंग आपका खराब हो जाएगा, क्योंकि जो हेवी आइटम है जैसे एलएसपी है, स्टोन है, पत्थर, वो सारा नीचे आ जाएगा। अगर आप इसको छह मिनट के बजाय चार मिनट देते हैं ज्यादा प्रोडक्शन लेने के लिए, कभी ऐसा हो गया तो क्या हो जाता है कि पूरा का पूरा मिक्सिंग प्रॉपर सारे इंग्रेडिएंट एक दूसरे में मिक्स नहीं हो जाते और फीड का अनबैलेंस्ड फीड तैयार हो जाता है। कौन सी कौन से कोने में डी डी भी रहेगा, कौन से कोने में सोया रहेगा, कहीं डीसीपी रहेगा, कहीं एलएसपी रहेगा और पूरा फीड हमारा अच्छा नहीं बनेगा। तो ये चीजें बहुत सारी ध्यान में रखने की जरूरत है। और उससे सबसे इंपॉर्टेंट क्या आ जाता है कि premixing. Premixing मतलब क्या है कि अगर समझो आपको छोटी छोटी जो भी आप फीड एडिटिव्स डालते हैं, जैसे कि छोटी मात्रा में रहती है, सौ ग्राम पचास ग्राम, इनको सबको पहले एक साथ मिला के उनको अपने बैच के हिसाब से मिला के उसको फिर फाइनल फीड में डालेंगे तो आपको वो अच्छी तरह से उसका मिक्सिंग हो जाता है। तो अभी प्रीमिक्स क्या है, तो प्रीमिक्स मतलब जो भी है, जो जो मैंने बोला जैसे कि छोटे आइटम्स है उनको एक साथ मिक्स करते हैं, उसमें अपन कुछ कैरियर डालते हैं, कभी मक्का रखते हैं, कभी डीओआरबी रखते हैं, कभी राइस पॉलिश रखते हैं, या कभी एलएसपी वगैरह भी यूज करते हैं प्रीमिक्स बनाने के लिए, और उनके साथ में बना के प्रीमिक्स करते हैं। और प्रीमिक्स बनाने का फायदा क्या है, प्रीमिक्स बनाने का फायदा ये है कि आपका जो भी छोटा आइटम है, समझो आप फाइटेज ले लीजिए, फाइटेज सौ ग्राम की फाइटेज एक टन में जाती है, और उसको अगर एक टन फीड में मिक्सर में डाल दिया सौ ग्राम तो बराबर मिक्स नहीं हो पाएगा, हो सकता है वो मिक्सर का रिबिन वगैरह उसके ऊपर अटक जाएगा।
लेकिन उसी 100 ग्राम को अगर हमने 5 किलो डीवारबी लिया या 10 किलो राइस पॉलिश लिया, उसके साथ में मिक्स किया पहले प्रीमिक्स अच्छी तरह से छोटे मिक्सर में और फिर बड़े मिक्सर में डाल दिया एक टन में, तो आपका मिक्सिंग गारंटी हो जाएगा, अच्छी तरह से होगा। तो वो हिसाब से प्रीमिक्स की जरूरत, प्रीमिक्स करना जरूरी है। खाली सारे छोटे-छोटे मटेरियल एक साथ तोल के एक डिब्बे में रखे, उनको फिर डिब्बा उठा के वो अंदर डालना, उसको प्रीमिक्स नहीं बोलते। प्रीमिक्स मतलब क्या है, छोटे-छोटे आइटम सारे आपने वजन किए, वजन करने के बाद में आपने उनको मिक्सर में छोटे घुमाया और फिर उसको घुमाने के बाद में हम आपने उसको फाइनल मिक्सर में डाला, तो वो आपका प्रीमिक्स हो गया। अच्छा, प्रीमिक्स जरूरी क्यों है, तो इसके हिसाब से मैंने जैसे बोला कि छोटे आइटम हम बड़ी अच्छी आसानी से हम पूरे फीड में मिक्स कर सकते हैं। और अगर ये छोटे आइटम्स अगर डायरेक्टली मिक्सर में डालते हैं तो अच्छी तरह से फीड में डिस्ट्रीब्यूट नहीं होती, फीड अच्छा नहीं बनता है। और प्रीमिक्स बनाने के टाइम पे इम्प्रॉपर मिक्सिंग हो जाता है तो क्या हो जाता है, फिर प्रीमिक्स छोटे-छोटे आइटम अच्छी तरह से मिक्स नहीं हो पाए तो आपका परफॉर्मेंस के ऊपर हाँ प्रॉब्लम आ जाती है, परफॉर्मेंस अच्छी नहीं मिलती। प्रीमिक्स बनाना बहुत क्या बोलते कौशल कुशलता का काम है, वो हिसाब से हमको प्लान करना चाहिए उसका। और प्रीमिक्स में करते टाइम आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि उसमें कौन सी भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन उसके थ्रू बर्ड्स में ना जाए, अगर जाती है तो हम आपको प्रोडक्शन में दिक्कत आने का चांसेस रहता है। और एक प्रोडक्शन डायरेक्टली आपका प्रीमिक्स अच्छा तरह से बना है नहीं बना है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो वो हिसाब से ये सारी चीजें ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। अभी मैं किसी को ये ब्लेम नहीं करूंगा, लेकिन ये कुछ पिक्चर्स है प्रीमिक्स के, आप देख सकते हैं कि बहुत सारे डिब्बे पड़े हुए हैं, हाँ, बहुत सारी बोरियां पड़ी हुई है, वहाँ पे मटेरियल रखा हुआ है, खुला है, जिसमें से बहुत सारे आइटम्स तो ऐसे रहते हैं कि एक हवा के हाँ, संपर्क में आ गए तो उनका पूरा का पूरा ऐसा ये पैक, ये पानी खींच लेते हैं हवा से और ये हो जाता है, खराब हो जाता है। फिर वो आप देख सकते हैं, तो वो हिसाब से हमको जरा ध्यान रखना जरूरी है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अगर आपको 15-20 आइटम्स प्रीमिक्स में डालना है और ये आदमी को अगर बोलेंगे कि तो ये प्रीमिक्स मेरे को 10 बैच का प्रीमिक्स आज बना के देंगे तो अच्छा रहेगा, तो ये आदमी क्या करेगा, सुबह सुबह काम पे लग जाएगा, तो 2-3 बैच का तो प्रीमिक्स अच्छी तरह से बनाएगा, लेकिन उसके बाद में उसको भी, वो भी आदमी है, वो भी गलती करने का चांसेस रहता है, तो हो सकता है कि उसने कुछ गलती किया तो हमको उसको लेइंग में प्रॉब्लम, बर्ड्स में प्रॉब्लम आ जाएगी। ये कुछ और कुछ पिक्चर्स है मिक्सर के, मिक्सिंग के प्रीमिक्स बनाते हैं वो जगह के। तो किसी को मैं पुनः एक बार बोलता हूँ, किसी को मैं ब्लेम नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन ऐसा फील्ड कंडीशन में प्रैक्टिकल में होता है बहुत बार।
ये देखिए, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं तो पूरे डब्बे रखे हुए हैं, फिर जो मटेरियल काम का नहीं वो भी रखा हुआ है। तो इसमें क्या हो जाता है, प्रीमिक्स का क्वालिटी या आपकी दवाई आपने बहुत अच्छी ली है, अच्छे क्वालिटी का लिया है, अच्छी कंपनी के पास से लिया है, लेकिन आप अगर इसको अच्छी तरह से रखेंगे तो आपका क्वालिटी बिल्कुल अच्छा नहीं रहेगा, खराब हो जाएगा और आपको जो रिजल्ट चाहिए वो नहीं मिलेगा। फिर वो प्रोडक्ट काम नहीं करता, ये नहीं करता, वो ऐसे सारे, फिर हम किसी न किसी को तो उसमें देख के क्या गड़बड़ी हो रही ये देखना जरूरी है और उसको करेक्ट करेंगे तो आपको बिना कुछ दवाई वगैरह दे के भी आपका फ्लॉक ठीक हो सकता है। तो अभी ये सारा जनरल बात करने के बाद में मैं अभी फाइव परसेंट के बारे में बात कर, करना चाहता हूँ। थोड़ा बात करता हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा आपको मैं फाइव परसेंट के ऊपर, क्योंकि आप सभी को मालूम है फाइव परसेंट के बारे में। तो इसके लिए सारे, ये सारी चीज़ के लिए अपने पास में सॉल्यूशन क्या है, फाइव परसेंट। हम उसको सीधा और सिंपल कैसे बनाएंगे, तो इसके लिए फाइव परसेंट एक अच्छा सॉल्यूशन है ये फीड बनाने के लिए, आसान तरीके से बनाने के लिए। और इसमें आपको गारंटी मिले, मिलती है कि ये फीड आपका बैलेंस रहेगा न्यूट्रिशनली और आपको जो भी आपका कॉस्ट है वो कॉस्ट ऑप्टिमाइज करके दे देगा आपको। मतलब ऐसा नहीं है कि आपका कॉस्ट अठारह रुपया है, मेरा कॉस्ट सोलह रुपया है, इसका मतलब ये हुआ। तो कभी कभी होता है ऐसा है कि आपका अठारह रुपया, मेरा उन्नीस रुपया भी कॉस्ट आ जाता है फाइव परसेंट के पास में, लेकिन उसमें अगर दो परसेंट तीन परसेंट प्रोडक्शन आपका बढ़ जाता है तो आपका वो दो रुपया जो बढ़ा है वो उसका रिकवरी हो जाता है। तो वो हिसाब से ये अच्छा सोल्यूशन है फीड बनाने के लिए। तो ये कुछ बेनिफिट्स है इसके, जैसे कि अपन चिक मैश से लेके लेयर मैश तक आप इसको दे सकते हैं, जीरो डे से लेके पहले दिन से लेके जब तक आप बर्ड कलिंग करते हैं तब तक। और जिसको ध्यान, ये ध्यान में रखते हुए बनाया है कि बर्ड का ग्रोथ डेवलपमेंट अच्छा हो जाए और आखिर में बर्ड की एक्सेल क्वालिटी अच्छी रह जाए। और सारे बर्ड ब्रीड के लिए हम इससे फॉर्मुलेशन बना सकते हैं, जैसे कि दूसरे ब्रीड भी रहते हैं तो उनके लिए भी हम ये प्रीमिक्स यूज करके फॉर्मुलेशन बना सकते हैं। और फॉर्मुलेशन हम नॉर्मली खुद बना के देते हैं आपको, क्योंकि क्या है उसमें हम क्लाइमेट के हिसाब से, बर्ड के कंडीशन के हिसाब से, प्रोडक्शन के हिसाब से उसको चेंज कर सके। क्योंकि क्या होता है, हर अगर समझे एक फार्म पे एक फार्मूलेशन मैंने दे दिया तो वो दूसरे फार्म पे चलेगा ही, इसकी कुछ गारंटी नहीं रहती। तो इसलिए फार्म टू फार्म अगर अलग अलग फार्मूलेशन देते हैं तो डेफिनेटली आपका परफॉर्मेंस में इम्प्रूवमेंट होना है। और इंडिविजुअल फार्म की हिस्ट्री लेते हैं, कुछ प्रॉब्लम है क्या है, बर्ड्स का बॉडी वेट क्या है, एग वेट क्या है, प्रोडक्शन कितना आ रहा है, अंडे की साइज क्या है, वो हिसाब से सारा हिस्ट्री लेके फॉर्मुलेशन बनाते हैं।
जैसे कि आपको मालूम है हमारे पास में बहुत सारे टेक्निकल सब लोग हैं जो टेक्निकल सर्विसेज दे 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 सकते हैं। उसमें न्यूट्रिशनिस्ट है, डिसीज एक्सपर्ट्स है और मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स, ऐसे बहुत सारे लोग अपने पास में है हमारी टीम में। तो वो आप जब भी चाहे आपको उसके लिए टेक्निकल सपोर्ट आपके फ्लॉक में कुछ भी प्रॉब्लम आए तो दे सकते हैं। और ये फार्मूलेशन फाइव परसेंट का इस तरह से बनाया हुआ है कि आपको बर्ड्स का परफॉर्मेंस अच्छा ही मिलेगा, ये मेरा गारंटी है। और इसके लिए बैलेंस फ़ीड बनाने के लिए और आसान तरीके से बनाने के लिए फाइव परसेंट सोल्यूशन अच्छा है। तो जैसे मैंने बोला कि आपको ये आप कॉस्ट भी उसका ऑप्टिमाइज कर सकते हैं और परफॉर्मेंस आपको अच्छा मिलता है इससे। तो फ़ेज़ वन अठारह से पच्चीस हफ़्ते तक, फ़ेज़ टू छब्बीस से फोर्टी सिक्स वीक तक, फ़ेज़ थ्री फोर्टी सेवन से लेके सेवेंटी वन वीक्स तक और फ़ेज़ फोर सेवेंटी टू वीक्स से आगे। जैसे भी आप जितने भी दिन रखते हैं 95 वीक्स 100 वीक जितना भी रखते हैं आप, उसमें आप ये फॉर्मुलेशन इस हिसाब से प्रीमिक्स यूज़ करके बना सकते हैं। ये पुराना है फॉर्मुलेशन, इसलिए सोया का कास्ट बहुत कम है। तो खाली ये दिखाने के लिए मैंने बनाया हुआ है कि ये अगर आपका फाइव परसेंट विदाउट फाइव परसेंट आप बनाते हैं तो लगभग आपको 21 इंग्रेडिएंट लगते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको खाली पाँच छः इंग्रेडिएंट में आपका पूरा फ़ीड बन जाता है। और बैलेंस अगर देखेंगे तो अगर 25 पैसे का भी किलो के ऊपर डिफरेंस आया तो आपके दस हजार मुर्गी के पीछे आपको महीने में लगभग साढ़े सात हजार, आठ हजार रुपया आपका बच जाता है। तो इसको क्यों होता है ये पॉसिबल? ये ऑप्टिमाइजेशन होता है, बर्ड्स को जो मात्रा में चाहिए उसी मात्रा में ये मिल जाता है। फिर इसमें कैसे रहता है फॉर्मुलेशन में, आपको अगर प्रोटीन सोलह परसेंट देना है तो वो डिसाइड रहता है कि सोलह परसेंट प्रोटीन है तो उससे आपको लाइसिन कितना देना है। फिर लाइसिन इतना दिया तो फिर मिथियोनिन कितना देना चाहिए, फिफ्टी परसेंट देना चाहिए, फिफ्टी टू परसेंट आना चाहिए। फिर लाइसिन उतना दिया है तो मिथियोनिन प्लस सिस्टीन कितना देना चाहिए। तो ये सारा ध्यान में रख के ये प्रीमिक्स बनाया है, इसलिए इसका परफॉर्मेंस आपको गारंटीड अच्छा आएगा। तो ये हिसाब से हमको फॉर्मुलेशन जो भी आपके फार्म में जो भी इंग्रेडिएंट है वो इंग्रेडिएंट्स को लेके जो भी कंजम्पशन है वो कंजम्पशन पकड़ के हम फॉर्मुलेशन करके दे सकते हैं। इसमें आप जो चाहिए जीएन है, रेपसीड है, डाल सकते हैं। या मेज के लिए जो अल्टरनेटिव आपके पास में बाजरा ज्यादा रहता है, बाजरा यूज कर सकते हैं। खाली एक ही तकलीफ आती है बाजरा ज्यादा यूज करने में, बाजरा में कोलिन कम रहता है मक्के की कंपैरिजन में। तो अगर आप पूरा का पूरा बाजरा डालते हैं या 20 परसेंट के ऊपर बाजरा या 20 परसेंट भी डालते हैं तो आपको इसमें 500 ग्राम से लेके एक किलो तो कोलिन क्लोराइड ऊपर से डालना पड़ेगा, बाकी कोई भी चीज आपको डालने की जरूरत नहीं है।
कोई लिवर टॉनिक नहीं चाहिए, प्रोबायोटिक नहीं, टॉक्सिन बाइंडर नहीं, विटामिन नहीं, कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है आपको। खाली ये कोलिन डालने की जरूरत है, क्योंकि क्या होता है बाजरे में कोलिन कम रहता है मक्के के कंपैरिजन में, तो वहां पे बर्ड को कोलिन कम गिरती है, तो फैट डिपोजिशन का आपको तकलीफ बर्ड में आनी दिखने की संभावना होती है उससे। तो वो हिसाब से हम प्लान करेंगे तो फाइव परसेंट से आप अच्छी तरह से फ़ीड बना सकते हैं। अभी कुछ दूसरी मैनेजमेंटल प्रैक्टिसेस के बारे में बात करना चाहता हूं मैं, कि जैसे एंटी माइकोप्लाज्मा का शेड्यूल है, ये देखो दुनिया में ऐसी लेयर की कौन सी भी मुर्गी नहीं है किसी के पास में भी कि जो माइकोप्लाज्मा से फ्री है। माइकोप्लाज्मा लेयर बर्ड में, हर एक बर्ड में आपको माइकोप्लाज्मा मिलेगा ही मिलेगा, आपको माइकोप्लाज्मा वहां पे रहता ही रहता है। तो इसीलिए रेगुलर एंटी माइकोप्लाज्मा प्रोग्राम करना जरूरी है, नहीं तो बहुत बार होता है मेरे फार्म में प्रोडक्शन अच्छा है, कुछ मॉर्टेलिटी नहीं है, मैं ये क्यों करूं, ऐसा सब अपने पास में सवाल आता है, लेकिन इसके लिए ये प्रॉब्लम अपने को ध्यान में रखना जरूरी है। तो इसमें आप ब्रूडिंग ग्रोइंग पीरियड में से शुरू करेंगे, अगर पहला हफ्ता, पांचवा हफ्ता, नौवा हफ्ता और तेरहवा हफ्ता, ये एज में अगर टिलवैलोसिन टार्टारेट रेस्पोटिल 25, ये 25 mg पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से तीन दिन पानी में दीजिए, और उसके साथ में आप एमॉक्सिसिलिन 20 mg पर केजी बॉडी वेट तीन दिन दीजिए, तो आपका माइकोप्लाज्मा ब्रूडिंग ग्रोइंग का कंट्रोल अच्छी तरह से हो जाएगा। और एक ध्यान में रखिए, माइकोप्लाज्मा अगर ज्यादा है तो भी आपकी बर्ड ज्यादा खाती है, लेकिन वजन कम रहता है। तो वो हिसाब से ब्रूडिंग ग्रोइंग में ग्रोथ अच्छी रखनी है, फ़ीड कंजम्पशन स्टैंडर्ड रखना है, बॉडी वेट अच्छा रखना है, तो हमको एंटी माइकोप्लाज्मा प्रोग्राम को रेगुलर हिसाब से करने की जरूरत है। जैसे ब्रूडिंग में एक, पाँच, नौ और तेरह हफ्ते में करिए ये हिसाब से, और लेइंग में हर छह वीक में आपको वेंट्रीमुलिन टेन परसेंट दो किलो पर टन ऑफ फीड वो आता है पंद्रह से लेके पच्चीस M G पर के जी बॉडी वेट, और सीटीसी जो है पंद्रह परसेंट वाला वो two point five K G पर मेट्रिक टन। आप twenty M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से कैलकुलेट करके दे सकते हैं। डोज इधर उधर थोड़ा हो सकता है, लेकिन ये डोज से अगर आप देते हैं तो आपको तकलीफ नहीं आती, क्योंकि अभी की पोजीशन में 10 मिलीग्राम 15 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से रिजल्ट्स नहीं मिलते। फिर हम हमारा जो भी पैसा है वो टियामुलिन सीटीसी पे वेस्ट हो जाता है। तो इसीलिए ये हिसाब से अगर आप प्लान करते हैं तो ठीक रहेगा। बाकी मैनेजमेंटल सपोर्ट बर्ड्स को क्या करना चाहिए तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा बात करता हूँ, सॉरी। तो बाकी मैनेजमेंटल मैनेजमेंट सपोर्ट के सपोर्ट में आपको इसमें ध्यान रखना है कि आप उसको deworming हर तीन महीने में करें, क्योंकि आजकल हो सक, होता है कि deworming वर्म्स दिखते हैं लेइंग में भी, उसकी वजह से birds का इम्यूनिटी डाउन होता है, फ़ीड कंजम्पशन बढ़ जाता है, प्रोडक्शन कम हो जाता है और दूसरी चीज़ क्या होती है, जो गट हेल्थ है वो अच्छा नहीं रहता। तो आप इसमें पाइपराजीन, अल्बेंडाजोल, फेनबेंडाजोल, मेबेंडाजोल डालने की ज़रूरत नहीं है, उससे थोड़ा प्रोडक्शन ड्रॉप हो जाता है। लेकिन लिवामिसोल अगर आप डालते हैं, जैसे कि वेंट्रीमिसोल है eighty M G per K G, eighty gram per thousand bird, तो आपको तकलीफ नहीं है। सिंगल सिंगल डे का ट्रीटमेंट करना है। फिर vaccination में आप खास करके न्यूकैसल डिसीज आरडी और इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस आईबी का ध्यान रखिए। उसके लिए आप V H Neubro M N vaccine 16 हफ्ता, 40 हफ्ता और पैंसठ हफ्ते में दे दीजिए। फिर आपको बीच में लेइंग में लासोटा करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि क्या होता है, हम हर पाँच हफ्ते में छह हफ्ते में लासोटा करते हैं, तो लासोटा करने के बाद में दो दिन प्रोडक्शन ड्रॉप होता है, फिर उसके बाद में लिवर टॉनिक दे दो, स्ट्रेस वेल दे दो, फिर कभी कभी एंटीबायोटिक देने की जरूरत पड़ती है। तो ये चीजें होती नहीं है अगर आप वी एच न्यूब्रो एम एन सोलह हफ्ता, चालीस हफ्ता और पैंसठ हफ्ते में करेंगे तो। खाली उसके पहले आपको वैक्सीन के पहले एक लासोटा करना जरूरी है, दैट्स ऑल। तो वो हिसाब से प्लान कीजिए। और लिवर टॉनिक प्रोडक्शन के लिए जरूरी है, तो इसलिए लिवर टॉनिक का कोर्स आप हर महीने सात दिन में लेइंग में करिए। ब्रूडिंग ग्रोइंग में आप नहीं भी करते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप लेइंग में हर महीने में एक हफ्ता लिवर टॉनिक फीड में पानी में दे दीजिए और उसके साथ में एक आध टॉनिक जैसे भी बायोस्पार्क है, मिन प्रो एक्सपी है, आप देंगे तो आपको डेफिनेटली उसका फायदा हो जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट है पानी का ट्रीटमेंट करना जरूरी है, डेली सैनिटेशन। उसके लिए क्लोरीन डाइऑक्साइड टैबलेट 10 ग्राम की एक टैबलेट 2000 लीटर पानी में डेली डाल दीजिए। ये डालने के लिए आसान है, उसको मेजर करो, ये करो या करने की जरूरत नहीं पड़ती। एक 10 ग्राम का टैबलेट उठा दिया, 2000 की टाकी डाल दिया, 1000 के है तो उसको आधा करो, आधा डाल दो, आधा दूसरे दिन डाल दो, तो आसान हो जाता है ये। और उसके साथ में एसिडिफायर जैसे one eliminate one fifty M L thousand litre में डालेंगे तो पीएच भी बराबर रहेगा और आपका वाटर सैनिटेशन भी अच्छा रह जाएगा। ये birds में इन्फेक्शन कंट्रोल करने के लिए भी गट में जाके आपको मदद करते हैं। तो वो हिसाब से ये जनरल गाइडलाइन है, इसमें आप चेंजेस भी कर सकते हैं आपके हिसाब से जो भी आपको चाहिए वैसे। तो आखिर में मैं यही कहूँगा कि हमको सारा ये 375 अंडा अगर एटी वीक्स में हमको मिलना है तो उसके लिए हमको बहुत बढ़िया से प्लानिंग करना चाहिए। जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर आपको बहुत बड़ी दस पंद्रह मंजिला इमारत बनानी है तो उसका फाउंडेशन भी वैसे स्ट्रांग होना चाहिए, और अगर उसका फाउंडेशन अच्छा नहीं बनता तो वो मन जो पंद्रह मंजिला इमारत आप बनाने जा रहे हो सकता है चौदह पंद्रह मंजिला मंजिल बनाते बनाते ही वो नीचे आने का चांसेस रहता है, क्योंकि फाउंडेशन कच्चा रहता है। तो इसलिए लेयर में हमको सौ हफ़्ते तक मुर्गी को रखना है, ये ध्यान में पकड़ के ही आप प्लानिंग कीजिए। सौ हफ़्ते तक रखना है तो उसका प्लानिंग आपको पहले दिन से करना है। पहले दिन से अठारह हफ़्ते तक आप उसका प्लानिंग बराबर परफेक्ट प्लानिंग करो और खाली प्लानिंग करने का फ़ायदा नहीं है। प्लानिंग करके आपको वो प्लानिंग को इम्प्लीमेंट करो और वो हिसाब से अगर आप काम करते हैं तो डेफिनेटली आपको लेइंग में कुछ भी तकलीफ़ नहीं आएगी, इतना मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ। तो ये बेंजामिन फ्रैंकलिन अमेरिकन प्रेसिडेंट थे, इन्होंने बोला था कि if you fail to plan you are planning to fail. तो वो हिसाब से हमको प्लानिंग करना है पहले और प्लानिंग करने के बाद में वो जो प्लानिंग है उसको इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी है हमको अच्छी तरह से प्रोडक्टिविटी हमारे फार्म में लेने के लिए। तो इतना कहकर मैं आपको सभी को धन्यवाद देता हूँ कि आपने ये मीटिंग ज्वाइन किया और मुझे मौका दिया कि मेरे जो विचार थे मैंने हमने आपके सामने रखे हैं। आपको जो भी कुछ आपके क्वेश्चंस है, क्वेरीज है तो आप पूछ सकते हैं। तो धन्यवाद, थैंक यू.